परिवर्तन के विजय कैंडिडेट प्रभाकर सिंग ने कहा कि व्यापारियों के हित में काम करेंगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोएंगे वे बुद्धवार को समवादाताओं से बाचेत कर रहे थे 25 सिप्टमबर को विश्व फार्मसिस्ट डिवस पर शहर में भी कई कारेक्रमों का आयूजन होगा बुद्वार को सिंभूम फार्मसिस्ट एसोसियेशन के बैठक में कई मुद्दों पर चर्चा हुई नैशनल सर्विस सेम की तीनो इकाईउ द्वारा बुद्वार को ग्रेज़ेट कॉलेज में एनसस दिवस मनाये गया इस अफसर पर एनसस छात्राओं द्वारा कई कारेक्रम पेश किये गए इससे पूर्व प्रचारया डॉक्टर उशा शुकला, डॉक्टर सवीता मिश्रा, डॉक्टर अजना सिंहा ने संयुक्ति रूप सेद्वी प्रजवलित कर कारेक्रम की शुरुआत की विस्वान सम्नी तनिरंकर कारव था। मारव था समिता ममता कारती साथ मलो रसलिका जो अनी बारे नंट मलो रसलिका जो अनी बारे नंटी कम्सा कदमा उल्यान मुख्यमार्ग पर बुधवार को एर टेल के नए आउटलेट की शुरुआत की गई कदमा उल्यान मुख्यमार्ग पर कृष्णा कॉम्पलेक्स में एर टेल के नए आउटलेट की शुरुआत की गई इस आउटलेट में ग्राहकों के लिए कई नए स्कीम की घोशना की गई है वर्ल्ड डेफडे के अफसर पर कदमा स्थिद जमशेथपूर स्कूल आफ आट में विशेश बच्चों के लिए ड्रॉइंग कॉमपटीशन का यूजिन किया गया दसवी वर्ल्ड डेफडे के मौके पर सिम्भूम डिस्ट्रिक्ट एसोसियेशन ओफ डेफ द्वारा कदमा स्थिद स्कूल आफ आर्ट में ट्रॉइंग कॉमपटीशन का यूजिन किया गया प्रतियोगिता में शहर वा आस्पास स्थेच सभी मुख बधिर स्कूलों के बच्चों ने भाग लिया एसोसियेशन के अध्यक्ष सुधी मुखहर जी ने कहा कि विशेश मच्चों के लिए कारक्रमों का आयुजन बहुत कम होता है इसमें जम्शित्पूर में जितने भी मुख बधिर स्कूल है उनके बच्चे को हम लोग इंवाइट करते हैं परके उनका चाग गूप में बाढ़के ड्राइंग कम्पेटिशन कराते हैं कदमा उल्यान में कर्मा मोहत्सो पर समुदाई के लोगों ने रंगारंग कारिकम का आयुजन किया बोशे चीरी को लेकारी, ना बुले कोई भीजे दिलो का दरा भी चाई चलते चलते फिर से एक नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर नौकरी का जासा देकर पिरुजगारों से पैसे अपने वाले गीरों के दोस्त पदस्यों को पुलिस ने धर्दब उचा अब सोंबवार को खुलेंगे सभी बैंक, बुधवार को सभी बैंकों में ग्राह को पी रही भी, अधिरिक्त काउंटर खोले गए मंगला हाट के दुकांदारों को मिली रहत, प्रशातन में तीम स्थान सुझाने का दिया प्रस्ताव और हंगामा खेच रही टाटा वरकस यूनिन की बैठक, बोनस और हॉंडा सिटी कार का मुद्दा चाया रहा